4G phone में हम 5G कैसे चलाएं? आज हम यही सीखेंगे कि आप भी जानना चाहते हैं कि आपके पास 4G phone है और उसमें आप 5G कैसे चला सकते हैं यानि कि 4G SIM है उसे आप 5G कैसे कर सकते हैं 4G SIM को 5G में हम कैसे चला सकते हैं या फिर 4G मुवाल को 5G में कैसे चला सकते हैं आज मैं इस वीडियो में यही बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको प्रूप दिखा देता हूँ अभी आप यहां देख सकते हैं इस तरीके से देख सकते हैं 5G नेट आ रहा है 5G चल रहा है 5G चलाने के लिए सबसे पहले आपके फोन में सेटिंग होती है सेटिंग पर क्लिक करना है ठीक है जैसिक में सेटिंग में आ चुका हूँ सेटिंग पर क्लिक करना है कोई भी फोन है उसकी सेटिंग में जाईए वहाँ पर आपको कनेक्शन मिलेगा connection में जाएए और वहाँ पर ही आपको देखेगा इस तरीके का एक option mobile network इस पर जाना है और यहाँ पर आपको option देख जाएगा data roaming यह बंद होगा तो इसे on कीजिए voice over 5G यह आपका बंद होगा तो इसे भी on कर दीजिए network mode आपको यहाँ पर 5G कर लेना होगा access on time पर क्लिक करके यहाँ पर आप इस research to default कर देंगे इस तरीके से और network operator को आपको on कर लेना होगा अब यहाँ पर आपके phone में 4G हो सकता है या फिर lt 3G 2G auto connection यहाँ पर हो सकता है ठीक है तो उसका भी तरीक अब आपको बताऊंगा क्या करना है फिर अब यहाँ पर यह करने के बाद आप यहाँ से वैक जाएंगे यहाँ पर आपको डालना है search bar में 5G 5G डालेंगे तो यह देख सकते हैं 5G यहाँ पर आपका बंद होगा इसे आप यहाँ से on कर दीजिए इस तरीके से 5G on करेंगे अब मैं आपको अताता हूँ 4G मॉबाल में 5G कैसे चला सकते हैं 4G मॉबाल में आप 5G नहीं चला सकते हैं चलाने का तरीका एक ही है वो एक मातरी है कि इस फोन के अंदर आप 5G चला रहे हैं 5G फोन के अंदर तो 5G को आप hot spot से connect करके 4G फोन में चला सकते हैं नहीं तो और ऐसा कोई तरीका नहीं है 5G चला पाएं आप इस फीड बढ़ा सकते हैं अपने 4G इंटरनेट की